साहुन महिना को सम्बार हिंदु धर्मालंबी हरु येस महिनालाई विशेस महिना को रुपमा मनावने गर्दछन। हिंदु धर्मालंबी का लागी सम्बार को दिन विशेस महत्त को दिन हो। यस दिन धेरै मैलाहरु भागवान सिव को ब्रतबस्त छन। तर केवल हिंदु धर्मालंबी वहे का देशमा मात्रावईन मध्य यूरोप का देशरुमा समेत सम्बार को खास महत्त्व छ। સાહુન મઈનાહ્ત સોમાર બક્તપુર્કો શીપાડો લિષ્તિર કેદારનાતકો સીર ડોલેશર મંદીર ललिटपुर का सिव मंदीर, बक्तपुर को दत्रात्रेय मंदीर, काब्रे का मंदीर हरूर, पसुपती मंदीर मा विविन्न ठाउवाट श्रद्दालू बक्तजन हरू को खुईचो लागने गर्द छाू मुख्य रूपमा नेपाल को जुन्सुकई भुवागमा बसने माने सर्वले पनी, इस महिना विशेश रूपमा भगवान सीव कुप पुजा अर्चाना का साथ ब्रत बसने परंपरा रही आयको छाू महिला हरू हरियो पहिरनमा सजिनो का साथ हरियो चुरा रहा हात मा मेंदी लगायर यस महिना आयको मौसोस गराउद छन भने भगवान सीव को पुजा गरी ब्रत बसने गर्द छन। पूरु सरुपनी पहेलौ बस्त्रमा सजियर शिव को मंदिर मा पुजा अर्चाना का लागी जाने गर्द छन। सोम्बार ब्रतबसने दिन भर भगवान सीव को पुजा गरने औनी बेलु का चोखो खाने कुरा खाने जस्मा विशेशगरी करकलो खाय र ब्रत तेस दिन को समाप्त गरने चलन छा। सीव जस्तई बर पाम भने ब्रतबसने गरेको पनी पाईन छा। विभाईता मयला आफनो घर परिवार र श्रीमान को स्वास्थेको लाब को कामनागर्दई ब्रत बसने गर्दचन भने। साहुन महिना वर चोखो खायर माचा मास नखायी कन सुद्धा वायर वसने गर्दचन भने कती जानाता लसुन प्यास था बीटूलो मानेने कुनिपनी खाने कुरा नखायी कुरा एक महिना सुद्धा चोखो खायर साहुन महिना वर ब्रत वसने गर्दचन एशरी एक महिना सम्मा ब्रत बसेर साउन महिना मनावने गर्द छन। बोल बम पनी यही साउन महिना मा जाने गर्द छन। तपाईयरू अईले हिर्दे हनुँँछ ब्रहब नेपाल। तपाईयको साथ माच्छू म संतोस्वाट राए। आजकू यो ब्लोग या लाइक कस्तो लागी रहेको छा। क्रिपिया कमेंट बोक्स मा कमेंट गर्ण न बुलन। आमरो ब्लोग चानल लाइ सस्ट्राइब गर्ण बहेको छाईना बने सस्ट्राइब गर्ण पनी न बुलन। तपाईयले कमेंट गरेर एक लाइक गर्दीन बह मां हामी अज़ हुशी ने थियों। सोम्बार को ब्रतगर्ने हरुले कामसी भोजन खानों दैना। सात्वी खाना खानों पर्छा। त्योपनी एक्छा। फल्फुल सेवन गर्न निशेज छाईना। सोम्बार को ब्रतगर्दा सेतो फूल र बेल पत्र। धतुरा को फूल आदी शिव लिंगमा चड़ायरा खुजा गर्नों पर्दाछा। कुनेई कामना वा इच्छा छा बने तो इक्छा मानमा समझेरा शिव पार्वतिको एकैसाथ पुजा गर्दै नमन गर्नों पर्दाछा। एशरी फुजा गर्दै सिव पंचाच्यर मंत्राप को जब गर्नों पर्दाछा। ब्रह्माचार्य को पालाना गर्नों पर्दाछा। साउनको संबर छिट्टे उठेरा भगवान सिव को द्यान गर्नों पर्दाछा। छुलालाई सम्मान गर्णों पर्षा भने उनेई पनी असायेको अवहेलना गर्णों दैना साउन मां मांच मदिरावाच चाड़ा रहनों पर्षा एसले जीव त्याको पाप लागनों का साथै तन मन पनी असुद्ध हुन्छा साउन हरियालुको मौसम हो हरियाली सिवजिलाई अत्यांत मन पर्षा तेसायले साउन मां रूख बिरुवा काटनों असुद्ध मानें छनुद्ध तपैरु अईले हिर्दे अनुँँछ रहग नेपाल। तपैको साथ मां छुद्ध मां संतोस बट्राए। आजकू यो ब्लोग यानलाई कस्तो लागीराएको छुद्ध ग्रिपे आ कमेंट बक्स मा कमेंट गरन न बुलनों अला। आमरो ब्लोग चानललाई सस्ट्राइब गरन भवयको छाहिना बने सस्ट्राइब गरन पने न बुलनों अला। ता पाइले कमेंट करे रहा एक लाइक गर्दिन भाय मां हामी अज़ा हुशी ने थ्याओं सोम्बार को अंक द्वी हो एसले चंद्रमा को प्रतिनित्तो गर्द छा चंद्रमा मन को संकेत्ध हो और चंद्रमा भगवान सिवको मस्तक्मा पने विराजमान छान चंद्रमा मनसो जात अर्थात चंद्रमा मन को मालेकोन तसर्थ मन को नियंत्रण और नियमन मा चंद्रमा को भुमिका हुँँछ एसको सोजो अर्थ यहो कि साधकले मनलाई नियंत्रीत गर्दा मुक्ती पाउंचन। त्रीगुणातीत भाव प्राप्त गर्दा चन। अनि यही नई साधकको जन्ममरणको मुक्तीको आधार बन्चा। शुर्यले ताब्त था चंद्रमाले सितलता प्रदान गर्चन। एसकारण शुर्यक करकट राशीमा आयपची बर्षा उन्छार। एसले शिवलाई खुसी पार्च। तेसाईले यो महिना ब्रत बशी सिवजीको प्रत्र पुजागरे आफु, स्रीमान, संतान, एवं परिवार सभाईको कल्यानोंने धार्मिक विश्वास छा। महिना को अन्य दिन नसके पनी सुम्बार ब्रत बशी सिवलाई सुद्ध जल चडायारा खुसी बनावन शक्किनचा भन्ने सास्त्रिय मान्यतार आएको छा।